हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि क्लास टेंथ सीबीएसई के एग्ज़ाम के रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं और इसी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में हमें ये बात पता है कि मैथमेटिक्स के लिए हमें एक ऑप्शन फॉर्म भरवाया जा रहा है और इस ऑप्शन फॉर्म में हमारे पास में ये ऑप्शन होता है कि हम मैथमेटिक्स के पेपर को बेसिक मैथमेटिक्स के फॉर्म में लें या फिर उसको स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स का ऑप्शन इसमें ऑप्ट करें। तो इसमें मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आप बेसिक मैथमेटिक्स का ऑप्शन लेते हैं तो फिर आप क्लास इलेवेंथ के अंदर मैथमेटिक्स ऑप्ट नहीं कर सकते, आपकी हायर स्टडीज़ के अंदर मैथमेटिक्स नहीं हो सकती। लेकिन अगर आप स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स को ऑप्ट करते हैं तो पूरा वाइड स्ट्रीम आपके लिए अवेलेबल है जिसमें आप मैथमेटिक्स को ऑप्ट कर सकते हैं। साथ में आप जिस भी लाइन में चाहें उस लाइन या फील्ड के अंदर आप जा सकते हैं। लेकिन बेसिक मैथमेटिक्स होने पर मैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैथ्स हमारा ऑप्शन नहीं रहेगा, इसका मतलब ये हो गया या तो हम आर्ट्स स्ट्रीम में जाएंगे या हम कॉमर्स विदाउट विदाउट मैथमेटिक्स के अंदर जाएंगे। हम साइंस में अगर जाना चाहते हैं तो वहाँ हमारे लिए पीसीबी यानी कि बायोलॉजी ही ऑप्शन अवेलेबल होगा, जिससे हम हमारा करियर मेडिकल में बना सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे फील्ड हैं जहां पर मैथमेटिक्स की ज़रूरत नहीं होती, हम वहां जा सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल, हम चाहें तो एग्रीकल्चर में जा सकते हैं, हम चाहें तो किसी और फील्ड में जा सकते हैं, लेकिन इस बात का हमें ध्यान रखना है कि वहां मैथमेटिक्स नहीं होना चाहिए, तभी हम उसको ऑप्ट कर सकते हैं। चलिए, अगर हम स्टैंडर्ड लेते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके लिए सारे ही ऑप्शंस अवेलेबल होंगे अगर आप स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स ऑप्ट करते हैं तो। तो यहाँ तो मैंने ये चीज़ तो आपको समझा दी कि बेसिक मैथमेटिक्स और स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में क्या डिफरेंस है, लेकिन बच्चा कहीं ना कहीं कंफ्यूज रहता है इस टाइम पर कि मैं कौन सा स्ट्रीम लूँ, क्योंकि मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें जनरली ऐसा होता है कि कुछ ना कुछ अमाउंट में बच्चे उस सब्जेक्ट को लेकर अपने अंदर एक फोबिया महसूस करते हैं, उन्हें लगता है कि मैथमेटिक्स उन्हें पसंद नहीं है। वहीं दूसरी ओर बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनको मैथमेटिक्स बहुत पसंद होता है। तो उन्हीं के लिए ऑप्शन लास्ट ईयर प्रपोज किया गया था, जिसमें बच्चों ने ऑप्ट किया और बेसिक मैथमेटिक्स और स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स के दो एग्जामिनेशन एग्जामिनेशंस हुए। अब इस दो एग्जामिनेशन का मतलब ये नहीं है बच्चों कि आपको दोनों एग्जामिनेशन देते हैं, देने हैं। इसका ये मतलब है कि अगर आपने बेसिक मैथमेटिक्स दिया है तो जिस दिन मैथमेटिक्स का आपका एग्जाम होगा उस दिन आपको बेसिक मैथमेटिक्स का पेपर दिया जाएगा और जिन बच्चों ने स्टैंडर्ड ऑप्ट किया है उनको स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स का पेपर दिया जाएगा। थ्रू आउट द ईयर जो आपकी तैयारी है, जो आपका syllabus है, जो आपका बुक्स अवेलेबल हैं, वो सब कुछ सेम ही रहेंगी, सब कुछ सेम रहेगा। बस जो डिफरेंस यहाँ क्रिएट हो रहा है वो केवल लेवल ऑफ डिफिकल्टी का है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने बेसिक मैथमेटिक्स लिया तो आपके इजी क्वेश्चंस आएंगे मैथ्स में, आपके क्वेश्चन डायरेक्ट एनसीईआरटी से पूछे जाएंगे। इवन हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस के अंदर डिजिट्स को भी चेंज नहीं किया जाए।
जबकि अगर मैं स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स की बात करूं तो वहां पर कुछ रिफ्रेशर्स से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। हो सकता है कि आर डी शर्मा से कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए जाएं या आर एस अग्रवाल से क्वेश्चंस पूछ लिए जाएं अलॉन्ग विद द एनसीईआरटी। तो हमें अच्छी तरीके से उसमें प्रिपरेशन करनी है। अब कई बार ऐसा होता है कि स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन, स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स को लेकर बच्चे ये सोचते हैं कि पता नहीं कौन सा ऐसा एग्जामिनेशन आ रहा है जिसके अंदर मैथमेटिक्स बहुत टफ पूछी जाएगी, जबकि ऐसा नहीं है। अभी तक लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूं तो उससे पहले के ईयर्स तक जो मैथमेटिक्स का केवल एक एग्जाम लिया जाता था उसमें जिस लेवल को रखा जाता था एग्जामिनेशन के लिए वो ही लेवल स्टैंडर्ड का लेवल है। यानी हम हमारी तैयारी अगर प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को देखकर करते हैं तो इट मीन्स हम स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन अगर उस एग्जामिनेशन को देखकर या उनके क्वेश्चंस को देखकर आपको लगता है कि आपकी उतनी अच्छी तैयारी नहीं है और आगे फ्यूचर में आप मैथमेटिक्स की लाइन को ऑप्ट ही नहीं करना चाहते, आपको नहीं लगता कि मैथमेटिक्स मेरे लिए कप ऑफ टी है, तो फिर हम बेसिक मैथमेटिक्स पर जाएंगे और फिर उसको चूज करेंगे। लेकिन इस बात को हम ध्यान रखेंगे कि आगे हम अब मैथ सब्जेक्ट कभी नहीं चूज कर सकते। अगर आप आगे चाहेंगे तब भी आप इसको चूज नहीं कर पाएंगे, इस बात का आप ध्यान रखें। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि बेसिक मैथमेटिक्स और स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में हमें हमारी तैयारी किस तरीके से करनी है। केवल एनसीईआरटी पढ़िए, एनसीईआरटी को अच्छे तरीके से सॉल्व कर लीजिए, तो बेसिक मैथमेटिक्स अगर आपने ऑप्ट किया है तो आप आराम से 95% तक मार्क्स मैथमेटिक्स में ला सकते हैं। लेकिन स्टैंडर्ड के लिए आपको रिफ्रेशर्स को भी फॉलो करना होगा, जैसा कि मैंने आप लोगों को बता दिया। चलिए, ये सारी बातें हमारी हो गई हैं। उसके बाद में लास्ट में मैं आपसे यही कहूँगा कि आपको अगर ये चूज करने में परेशानी हो रही है तो एक बार आप लास्ट ईयर का स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स का पेपर देखिए, उसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अभी आपकी काफ़ी तैयारी हो भी गई होगी क्योंकि हम लोग हमारे सेशन में काफ़ी आगे निकल गए हैं। तो अगर आप उसके क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि आपसे स्टैंडर्ड का पेपर सॉल्व हो जाएगा, तो आप ज़रूर स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स को ऑप्ट कीजिएगा, बिकॉज आपके लिए सारे ही ऑप्शंस उसमें अवेलेबल हो जाएंगे। और अगर आप उस क्वेश्चन पेपर को नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं तो फिर आप बेसिक मैथमेटिक्स की ओर जा सकते हैं। साथ में बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि कुछ बच्चे अच्छे होते हैं मैथमेटिक्स में, उनको लगता है कि मैथमेटिक्स हमारा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन हमें इलेवेंथ क्लास में मैथमेटिक्स नहीं लेना, हमें तो मेडिकल में जाना है, साइंस तो हम रखेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तो हमारे पास में होगा, लेकिन मैथमेटिक्स हम नहीं रखेंगे। तो हम क्यों फिर हमारे मार्क्स स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स को लेकर कम करें, हम क्यों ना बेसिक मैथमेटिक्स पर जाएं। तो यहाँ मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ बच्चों कि जिन बच्चों की मैथमेटिक्स अच्छी है, जो मैथमेटिक्स में कहीं ना कहीं अपना अपना इंटरेस्ट शो करते हैं, तो मैं उनके लिए ये बात कहूँगा बच्चों कि चाहे आप मेडिकल में भी जाना चाहते हो, लेकिन आप ज़रूर स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स की तैयारी कीजिएगा और उसको ऑप्ट कीजिएगा, बिकॉज हमें ये बात पता है कि जब हम मेडिकल में जाते हैं, हम जब आगे NEET की तैयारी करेंगे या फिर हम किसी भी मेडिकल लाइन का कोई भी एग्जामिनेशन देंगे तो फिजिक्स के अंदर बेसिकली अच्छी लेवल की मैथमेटिक्स पूछी जाती है। तो अगर हम टेंथ पर उसको अच्छे से तैयार नहीं करेंगे तो आगे हमें प्रॉब्लम आ सकती है। बात केवल माइंडसेट का है। तो मैं ज़रूर ये कहूँगा, चाहे आप मेडिकल भी लेना चाहें तब भी आप स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स को चूज़ कीजिएगा, बिकॉज हो सकता है कि आगे कभी हायर स्टडीज़ में मैथमेटिक्स की ज़रूरत हो जाए। तो इसलिए अंत में मैं पूरी तरह से इसको कंक्लूड कर देता हूं कि आप इस बात को ध्यान रखिएगा कि बेसिक मैथमेटिक्स तभी ऑप्ट करना है जब आप फ्यूचर में कभी भी मैथमेटिक्स के साथ में कोई भी रिलेशन नहीं रखना चाहते, मैथमेटिक्स आपका कोई ऑप्शन ना हो, तब आप बेसिक मैथमेटिक्स को चूज़ कीजिए, अदरवाइज आप स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स को चूज़ कर सकते हैं। Thank you so much.